सो नमशकार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर दोस्तों आसकी वडियो में हम बात करने वाले हैं Telegram चैनल की प्रोब्लम के बारे में अगर आपने अपना Telegram चैनल बना के रखा हुआ है और जब कोई आपके चैनल को सर्च करता है टेलीग्राम पर जाकर तो आपका चैनल उसको सर्च में नहीं आता है तो कैसी इस प्रॉल्म को ठीक करेंगे और कैसे आपने चैनल को सर्च में ला पाएंगे आज के विडिम आपको बताने वाला हूँ suppose कर लीजिए जो भी अपना कोई channel बना रखा है आपने हो तो आप search bar में जा कर अपने channel का नाम लिखते हैं guys मैं आपको दिखा देता हूं जैसी है आप जो अपने channel का नाम लिखती है और इसको search करते हैं तो आपका channel निकल कर आ जाता है जैसे कि यह देख सकते है मेरे चैनल निकल कर आ चुका है और कहीं बार होता कि है guys ऐसे में अगर आप सर्च पर जाकर अपना चैनल का नाम लिखते हैं तो कहीं बार आपका चैनल नहीं आता है तो ऐसे में क्या आता है मैं आपको दिखा देता हूं तो guys आप मैं फिर से आपको channel को search करके दिखा देता हूँ अब मेरा channel आएगा या नहीं आएगा दुबारा से करते हैं search तो guys देख सकते हैं वो channel अब यहाँ पर search में नहीं आ रहा है तो कैसे उसको search में लाएंगे आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो directly आपको अपने channel को open कर लेना है यहाँ से देख सकते हैं मेरा channel आ चुका है अब यहाँ पर जो है सभी को आपका channel नजर आए ऐसे में आपको करना क्या होगा channel पर आने के बाद आपको इस पर click कर देना है और फिर से जो हैं आपर उपर की तरफ आप देख पाएंगे pencil का निशान आप इस पर click करिए then उसके बाद नीचे की तरफ आप देख पाएंगे channel type channel type पर आपको click कर देना है channel type पर click करने के बाद यह setting लिकर कर आई है private channel और public channel आपको यहाँ पर जो है आपका private channel पर click होगा तो आप यहाँ पर public channel करेंगे अब यहाँ पर public channel करने के बाद यह public link नीचे की तरफ देख सकते हैं इस पर आप आईए और यहाँ पर अपने channel का नाम आप लिख सकते हैं तो यहां पर मैंने अपने चैनल का नाम लिख दिया है तो यहां पर कोई भी आप अपने इस आप से जो है युनिक सा कोट डाल सकते हैं कुछ अल्फवेट्स डाल सकते हैं तो आपना लिंक बनाने के लिए तो यहां पर मैंने डाल कर लेते हैं यह space को हटाएंगे हम यहां से सो गाइज देख सकते हैं फिर से search बार में आने लगा है देख सकते हैं तो ऐसे ही आप जो है अपनी setting को change कर सकते हैं आपका जो है private होगा तो इसको public कर लीजेगा तो आपका जो चैनल है search bar में आने लग जाएगा searching में आने लग जाएगा so guys आज की वीडियो में बस इतना ही hope आपको सब कुछ समझ आ गया है वीडियो अच्छे लगी तो like कर देना और चैनल को subscribe कर लेना मिलते हैं एक्स वीडियो में love you all